Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ सभी लोग अच्छे होंगे। तो जी ब्लॉग की स्टार्टिंग हो रही है इस समय। आज जो मैंने कपड़े सुखाए थे तो वो वाले कपड़े मैंने फ़ोल्ड करके रखे नहीं थे क्योंकि इस समय बच्चे स्कूल चले गए थे। तो अभी मुझे टाइम मिला है इन्हें फ़ोल्ड करके रखने का और इसका वीडियो तो मैंने पहले बना लिया था लेकिन मैं एडिट नहीं कर पाई थी। और क्योंकि बीच में आजकल श्राद्ध भी चल रहे हैं तो बीच में श्राद्ध थे तो इस वजह से फिर मैंने वीडियो एडिटिंग नहीं कर पाई क्योंकि टाइम नहीं मिल पाया था। और बाकी इधर मैंने सारे कपड़े छाँट के अलग अलग कर दिए हैं, स्वेटर अलग कर दिए हैं, कुर्तियाँ अलग कर दी हैं और बाकी अगर एक आध जो बच्चों के हुड हैं वो मिले हैं वो भी अलग कर दिए हैं। और इसी तरीके से मैं इनको पहले अलग अलग कर दूँगी, उसके बाद एक एक करके इनको फोल्ड कर लूँगी तो उससे ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है और जल्दी से काम हो जाता है। तो फ्रेंड्स मेरी पूरी कोशिश यही रहेगी कि मैं dailyblogs आपके साथ शेयर करूँ अपने, बट बीच बीच में कभी कभी ऐसा होता है कि एडिटिंग नहीं हो पाती है, टाइम नहीं मिल पाता है। और बाकी मेरी यही कोशिश रहेगी कि मैं आपके साथ डेली जो अपने ब्लॉग है वो शेयर करूँ। और बाकी जो आ, मेरा जो वीडियो है पहले मैं कभी भी डाल देती थी किसी टाइम पे भी, वैसे तो मेरा टाइम ज़्यादातर तीन बजे का ही हो पाता था या तीन आ, कभी एक बजे भी डाल देती थी, तो वो कोई टाइम फिक्स हो नहीं पाता था। और लेकिन अब मेरा जो वीडियो है वो मैं दो बजे पब्लिश करूँगी, तो मेरा वीडियो दो बजे ही पब्लिश होगा। और इधर मैंने सारे कपड़े अरेंज करके रख दिए हैं, नीचे से मैंने इसको इसमें पेपर बिछा दिया था और और बाकी मैंने अंदर से इसकी थोड़ा सा सफाई कर दी थी। गंदा तो नहीं था ज़्यादा, पर हल्का फुल्का मैंने इसमें कपड़ा मार दिया था। और बाकी मैंने इसमें नेफ्थलीन बॉल्स मैंने इसमें डाल दिए हैं। तो कपड़े फोल्ड करने के बाद शाम का टाइम हो गया था, तो इस समय मुझे जो ग्रॉसरी में लेके आई थी मार्केट से तो वो मुझे अच्छे से अरेंज करके लगानी थी। तो मैंने सोचा ये भी आपके साथ शेयर कर लिया जाए। वैसे तो हर घर की रिक्वायरमेंट अलग अलग होती है, हर किसी की जो शॉपिंग होती है मंथली वो अलग अलग होती है, हर कोई अपने बजट के हिसाब से अपने घर का सामान लेता है। बट ये कुछ शॉपिंग ऐसी होती है कि जो हर घर में नॉर्मली शायद एक सी ही होती होगी, तो बाकी तो हर कोई अपने हिसाब से ही अपना सामान लेता है। और बाकी इधर मैंने लिए चाय पत्ती, मसाला, चस्का, रुई का बंडल और बड़ा वाला लेके आई हूँ मैं इस बार, और मखाने का पैकेट है। बाकी इधर जो शुगर फ्री वाले बिस्किट हैं, मैरी डिलाइट वाले बिस्किट, और लाई हूँ मैं सर्फ एक्सल, तो दो पैकेट हैं सर्फ एक्सल के, तो वन के जी वाला है ये। और बाकी साथ में है गुड्डे वाले बिस्किट, और इधर जो साबुन का पैक है पूरा छः का पैक है ये, लाइफबॉय वाला साबुन है ये। और बाकी इधर विम बार जो है वो लेके आई हूँ मैं, और सर्फ का एक पैकेट और इसमें आ गया। और बाकी इधर नमकीन में है मूंग दाल वाली नमकीन, तो ये मुझे बहुत अच्छी लगती है, ये मैं अपने लिए ही लेके आती हूँ मूंग दाल की नमकीन। और बाकी कैच वाला गरम मसाला है और आलू भुजिया है। तो ये जो आ, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो लेके तो हम आते हैं लेकिन उसके बाद दोबारा भी हमें ज़रूरत पड़ती है। और इधर चाय वाले मसाले के लिए मैंने लौंग और काली मिर्च भी लेके आई हूँ मैं। और साथ ही इधर ये सेवइयाँ हैं।
और कुछ मेरे पास पहले की रखी हुई भी है अभी। और दो बेकरी वाले बिस्किट हैं इसमें। बाकी कश्मीरी लाल मिर्च जो मुझे ज़रूरत पड़ती है क्योंकि मैं रेसिपी अगर बनाती हूँ कुछ तो उसमें थोड़ा सा यूज़ कर लेती हूँ कश्मीरी लाल मिर्च और जो कि ज़्यादा तीखी नहीं होती है। और मैगी के पैकेट लेके आई हूँ तो बारह पैकेट है मैगी के ये। और बाकी बहुत ज़्यादा मैगी का यूज़ तो होता नहीं है घर में, लेकिन कभी कभी ये है कि बच्चे मतलब मैगी की डिमांड करते हैं और कभी कभी ऐसा होता है कि ये बच भी जाते हैं और कभी ऐसा होता है कि इससे एक्स्ट्रा भी लग जाता है, क्योंकि बहुत छोटी सी होती है और कुछ ज़्यादा तो इसमें आता नहीं है। और पीताम्बरी भी लाई हूँ साथ में और इधर ये बादाम के पैकेट हैं, एक पैकेट काजू का है। तो बादाम वाले पैकेट का ख़र्चा हमारे यहाँ ज़्यादा होता है, काजू तो कम ही लगता है। और यह है नेहा की मेहंदी, ये मैं अपने लिए लाई हूँ, बाकी टूथब्रश हैं ये। और इसके बाद हींग की डिब्बी है, साथ में बड़ी डिब्बी ले आई थी मैं, पूरे मंथली पूरे महीने में मतलब चल जाती है। और साथ ही हरी वाली इलायची है और दो बेसन है के पैकेट है राजधानी वाले। और इसके बाद टाटा सॉल्ट है इसमें। और बाकी मैं लाई हूँ रिफाइंड वाले पैकेट तो मेरे पास पिछले महीने के भी बचे हुए थे, क्योंकि रिफाइंड का यूज़ हम लोग बहुत कम करते हैं। कभी आजकल तो ये है कि बीच में कभी त्यौहार आते हैं या आजकल श्राद्ध भी हैं तो इस वजह से इनका यूज़ हो जाता है रिफाइंड ऑयल का ज़्यादा। और दालें लेके आई हूँ और दालें मैं इस बार थोड़ा कम लेके आई हूँ क्योंकि बाकी ज़्यादा दालों का यूज़ इस समय हुआ नहीं था। सिर्फ अरहर और उड़द और चना यही दालें ज़्यादा यूज में आई थी इस समय। और बाकी जो ये पिछले महीने का सामान बचा हुआ था तो सिवई का बड़ा पैकेट है और हल्दी के दो पैकेट बचे हुए थे। साथ ही अजवाइन और ये जो विम बार है दो पैकेट जो है वो पिछले महीने के बचे थे। सब्जी मसाले का यूज इस समय हमने नहीं करा, वो भी बचा था। और इधर ये पास्ता बचा हुआ है, साथ ही डिटॉल वाले साबुन है, ओडोनिल बचा हुआ है और ये दंत कांति वाला साबुन है। पिस्ते का पैकेट बचा हुआ था, दो पैकेट इसमें सॉस के बचे हुए हैं। और बाकी हार्पिक के दो बॉटल्स इसमें थी और बाकी इधर ये गोले बचे हुए हैं। तो गोले तो खैर ये पहले के ही रखे हुए थे, इसका यूज़ तो बहुत कम होता है। और इधर एक पैकेट मैंने इसमें निकाल लिया है यहाँ सरसों के तेल का। और बाकी तेल में इधर अच्छे से इनको जो ग्रॉसरी है उनको अरेंज करके लगा दूँगी, क्योंकि पहले का सामान ये होता है अगर थोड़ा सा एक्स्ट्रा आ भी जाता है तो वो चल जाता है। और इधर एक ओट्स का पैकेट लेके आई हूँ और दलिया लेके आई हूँ। तो ओट्स का पैकेट तो अभी जब तक नवरात्रि है तब तक नहीं चलेगा, उसके बाद ही यूज़ कर लूँगी। और कपूर की डिब्बी है, साथ ही ये लौकी आंवला जूस है, इसकी एक बॉटल पहले से रखी हुई है, एक और लेके आई हूँ। और इधर पोहा और ये बचे हुए जो पैकेट है वो मैं इसी में डाल देती हूँ और बाकी फिर इनका यूज कर लेती हूँ। तो इस तरीके से मैंने अपनी ग्रॉसरी अरेंज करके लगा दी है। तो फ्रेंड्स उसके बाद मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ आज दही बड़े वाली रेसिपी। तो उसके लिए मैंने लिया है दो कटोरी मूंग दाल और एक कटोरी मैंने ली है उड़द की दाल। तो मैंने सुबह ही भी ये भिगा करके रख दी थी क्योंकि मुझे शाम को बनाने थे ये और उसके बाद इसको मैं मिक्सी में डाल दूँगी और उसके बाद इसका फ़ाइन वाला पेस्ट बना देंगे अच्छा सा। तो पेस्ट बन के तैयार हो चुका है इसका और बाकी इसको अच्छे से हम फेंट लेंगे। बाकी अगर ये मिक्सी में पिसा हुआ रहता है तो उतना ज़्यादा इसको फेंटने की ज़रूरत नहीं होती है। थोड़ा सा मैंने इसमें हींग ऐड कर दिया है और बहुत हल्का सा नमक, क्योंकि नमक हम बाद में भी ऐड करेंगे ऊपर से इसमें। और इसको मैं अच्छे से हाथ से फेंट लूँगी और फेंटने के बाद हम इसको आ, वैसे तो इसकी एक पहचान है कि हम इसको पानी में डालेंगे तो ये ऊपर आ जाएगा। तो इस तरीके से मैंने इसमें पानी में डाल दिया है और जो इसके बॉल्स हैं वो पानी से ऊपर आ गई हैं। इसका मतलब ये बिल्कुल परफेक्ट बना हुआ है। और एक एक करके इस तरीके से हम ये बड़े जो है वो तोड़ लेंगे इसमें। तो ये जैसे हम इसमें डालेंगे तेल में तो ये इतने हल्के होते हैं कि एकदम से तेल में डालते ही ऊपर आने लग जाते हैं। ये जिस तरीके से इसमें आए हैं तेल से एकदम से ऊपर आ गए हैं। तो लो मीडियम फ्लेम पे इनको हल्का सा तल लेंगे और उसके बाद इनका जो कलर है जब चेंज हो जाएगा फिर इन्हें इसमें पानी में डाल देंगे। तो पानी मैंने इसका बनाया है, इसमें मैंने हींग डाल दिया है, थोड़ा सा नमक डाल दिया है और इसके बाद हमारे ये बड़े जो हैं वो सिक चुके हैं अच्छे से, कलर भी अच्छा सा आ गया है और इसके बाद हम सीधे इन्हें पानी में डाल देंगे जो हींग और नमक वाला था। उसके बाद मैंने दोबारा से फिर से डाल दिए हैं ये और हींग के पानी में अच्छे से ये भीग गए हैं सारे बड़े तो सॉफ्ट हो गए हैं काफ़ी। और उसके बाद हल्का हल्का सा इसमें से पानी निकाल देंगे और इधर इसके लिए दही तैयार कर लेते हैं। उसमें मैंने थोड़ा सा शुगर सिरप मिलाई है और उसके बाद जो मथनी है उसकी हेल्प से इसको थोड़ा सा दही जो है स्मूथ सा बना लेंगे इसको। और दही स्मूथ सा बन गया है, बिल्कुल इस तरीके का दही होना चाहिए। और उसके बाद जो बड़े हैं वो मैं एक एक करके इनको रख दूँगी बाउल में। और उसके बाद ऊपर से इसमें दही डाल दूँगी। तो दही डालने के बाद आ, बाकी जो और चीज़ें हैं वो भी मैं इसमें ऐड कर दूँगी। जैसे चटनी है, हरी चटनी, लाल चटनी, तो वो भी मैं डाल दूँगी। तो हरी चटनी मैंने पीस के रख दी थी और लाल चटनी की रेसिपी भी मैंने आपके साथ पहले शेयर करी है। तो उसके बाद इसमें थोड़ा सा चटनी और मिक्स कर लेंगे हम और ज़्यादा चटनी इसमें नहीं मिलाएँगे, बस थोड़ी सी मिलाएँगे। और बाकी इसमें जीरा पाउडर मैंने ऐड कर दिया ऊपर से, थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च ऐड कर दूँगी और हल्का सा इसमें नमक डाल दूँगी। और नमक हल्का सा इसमें पहले भी पड़ा हुआ है, उसके बाद फिर से इसमें दही ऐड कर देंगे ऊपर से। तो ये हमारे बहुत ज़्यादा सॉफ्ट से दही बड़े बन के तैयार हुए हैं। तो आप किस किस तरीके से दही बड़े बनाते हैं वो भी आप मेरे साथ शेयर कीजिएगा, क्योंकि इसी तरीके से एक दूसरे से सीखा जाता है। और बाकी ये था आज का वीडियो। ऊपर से मैंने इसमें थोड़ा सा अनार डाल दिया है, बाकी अगर आप चाहे तो जो आलू भुजिया है वो भी डाल सकते हैं। तो ये था आज का वीडियो, I hope आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तब तक के लिए बाय।